गूर्णिंग इस्टुन्स हमारी वैलेंस बॉर्ण ठीज चल लाई थी उसको हमने बताया उसका पॉस्ट्रेट बताया और पॉस्ट्रेट मैंने इस्प्लेइन नहीं किया था मैं लेटर आउन कर दूगा तो फिर बात आ गई थी हाई स्पीन लो स्पीन कॉंप्लेक्स इस्ट है अगले वीडियो से लेकिन पहले आप जान लीजिए कि कौन स ऐीगाइठ स्ट्रॉंग है और कौन शूलीगाइठ वीख है यह जान लेना भहुत जुरूरी है यह NCRT का आपका स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज है स्पेक्ट्रो केमिकल सीरीज बताता है कौन सालिगैंट स्ट्रॉंग है और कौन सालिगैंट वीक है आप देख सकते हैं CO आपका स्ट्रॉंगेस्ट है I- आपका वीकेस्ट है CO आपका सबसे स्ट्रॉंग है आई माई ने सब का सबसे भीखा है चिक यह order था अच्छे यह order तो NCIT में लिखा हुआ है इसको पहले मैं समझाता हूँ फिर मैं आपको यह भी बताऊंगा कि सिर्फ इसी order से सारा काम होने वाला नहीं है और भी चीजें आपको जाननी पड़ेगी जो आपके book में नहीं दी है जैसे CO, CN यहां से यहां तक आईए इन्हें हम कहते हैं पाई एक्सेप्टर लिगाएंड फिर आप यहां से आईए यह जो है न, EN से आपका object आयन तक इन्हें हम कहते हैं सिग्मा डोनर और बच्चों यह जो order आया है आपका लास्ट लिगाएंड को हम कहते हैं पाई डोनर सिग्मा पाई एक्सेप्टर सिग्मा डोनर पाई डोनर अब सबसे स्ट्रॉंग पाई एक्सेप्टर होते हैं उनके बाद सिग्मा डोनर होते हैं सबसे बेकार होते हैं पाई डोनर ऐसा क्यों होता है यह आपके सलेवस के बाहर है fat मैं आपको बता रहा हूँ यह आपके saliva के बाहर है इसको जानने के लिए आपको molecular orbital theory पढ़नी पढ़ेगी और तब आप जानेंगे अच्छा कुछ चीजें जो गलत आपको पढ़ाई जाती है वो भी मैं clear बोल दूँ कई जगा मैंने देखा है कई बुक्स ऐसा लिखती है कि जो ligand की strength है strength of ligand proportional to charge on it कि जो ligand की strength है वो उसके charge के directly proportional है बच्चो यह गलत बात है यह जो concept आपको कई किताबों में लिखा है गलत बात है कारण है आपका neutral है यह neutral आपका सबसे strong है cn minus पर minus charge है वो आपका weak हो गया इसके comparison में cn minus weak है जबकि charge तो cn पर था सबसे strong उसको होना चाहिए था लेकिन सबसे strong c o होता है फिर आप देखिए neutral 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 इस पर charge है neutral इस पर charge है इस पर charge इन सबसे चार्ज है जिन पर charge है वो सबसे पीछे है जो neutral है वो सबसे आगे है तो यह जो concept कई किताबों में लिखा रहता है वो गलत है कि strength of ligand आप पता करेंगे सिर्फ experiments से सिर्फ और सिर्फ इसको experiment से ही determine कर सकते हैं experiment करके एक series बनी उस series में ligand को रखा गया in increasing order या in decreasing order of their strength उसे कहते हैं spectrochemical series मैं अभी लिख देता हूँ बातों को strength of ligand can be determined only experimentally only experimentally strength of ligand केवल experiment से ही आप निकाल सकते हैं यह charge बार से निकलने वाला नहीं है तो यह तो था आपका order तो अब इसको क्या लिखेंगे पहले लिख देते हैं आप देखी सकते हैं पाई acceptor वाले सबसे strong हैं उसके बाद सिग्मा डोनर सबसे बेकार पाई डोनर तो उसको भी लिख दीजे जो आपका strength of ligand है अभी भी आपने बहुत सारी कीज़ें नहीं सिखी है कि strength of ligand का काम क्या है क्यों कोई strong है क्यों कोई weak है डीटेल में आपको पढ़ा जाएगा अभी structure आपका बने hybridization VBT में आप सीखें कल से केवल उसी का जुगाड हो रहा है अभी कल से उसी का बेकाम हो रहा है कि कैसे कैसे आप structure आपके सामने आ जाए तो आप बना लें अभी क्यों उसी बेकाम हो रहा है अभी detail में हम नहीं जा रहा है इस टेंग अप ligand पहले होते हैं pi acceptor पाई acceptor उनके बाद आते हैं sigma donor सबसे बेकार होते हैं pi donor सवाल उता है sir कौन pi acceptor होता है ligand sigma से तो electron देता है पाई orbital से electron ले लेता है यह सिर्फ sigma से electron देते हैं कहीं से लेते नहीं है यह sigma से देने के बाद pi से भी देते हैं इसलिए pi donor है तो इनके बारे में बहुत detail में आपको नहीं जाना है कोगि आपके saliva में नहीं है अब एक बात बताएए पहले मैं इसकी definition लिख दूँ on the basis of experiment comma a series is made that contain ligand and in increasing color or decreasing color, increasing order of their strength, such a series is called spectrochemical series. यह series आपके बुक NCRT में दी गई है, लेकिन सिर्फ यही series जान लेना हमारे लिए काफी नहीं है, कुछ चीजें और हमें जाननी होगी, आपको बताता हूँ, अभी मैं यहाँ पे इसको मैं रफ कर दे रहा हूँ, अभी मैं यहाँ पे एक complex लेता हूँ, अगर मैं एफी फोर प्लस ले लूँ, एफी टू प्लस ले लूँ, आप निकाल लीजें ना, ऑक्सिदेशन स्टेट निकालना तो सीख लिए हो, यह माइनस वन होगा, तो माइनस शिक्स देखो, एक्स प्लस 6 इंटू माइनस 1 बराबर माइनस 2, क्या आएगा, प्लस 4, इसका निकाल लो, एक्स 6 इंटू माइनस 1, माइनस 4, एक्स क्या आएगा, प्लस 2, प्लस 4 प्लस 2, तो यह आपका प्लस 4 है, यह आपका प्लस 2 है, लिगेंड कौन है, एक माइनस, यह तो सेंट्रल मे F minus, यहां भी F minus, आप पढ़े होना F minus weak है, अभी तो आप पढ़ लिये ना कि F minus तो weak है सर, तो हमने इसको भी weak field मान लिया, तो यह हमारा क्या था, weak field यानि SP3D2 यानि outer orbital complex यानि high spin, outer orbital complex, high spin, इसको हमने माना inner orbital complex, sorry, outer orbital complex, high spin, तो कि हमने पढ़ा F minus weak है, हमने अपना assumption दे दिया, बच्चों बाद में पता चला, यहां तो हम सही है, यहां तो हम सही है, यहां हम गलत हो गए, सवाल उड़ता है क्यों गलत हो गए, गलत इसलिए हो गए, क्योंकि इसी के basis पे हमने strong और weak मान लिया, अरे metal iron को भी देखना पड़ता है, बुक में यह नहीं लिखा होता, बुक में किवल ligand के बारे में लिख दिया और हम पढ़ लिये, मेटल iron को भी तो देखना पड़ेगा कि मेटल iron कौन है, उस basis पर decide होगा, तो detail में अभी पढ़ना है, तो आगे अभी उसी को पढ़ने जा रहे है, कि जो ligand की strength है, वो क्यवल ligand पर ही depend नहीं करती, high spin, low spin complex का बनना क्यवल ligand पर ही depend नहीं करता, मेटल iron पर भी depend करता है, तो थोड़ा मेटल iron के बारे में भी जान लो, बी आर माइनस, आई माइनस, यह हो गया, अमोनिया, NCS यहां से क्या नहीं था, वाटर नहीं था, हाँ वाटर रट गया था, चलिए हो गया, अब देखो, आपका transition metal d block, आईए पहले 3D series की बात करते हैं, 3D series, 3D, 4D, 5D, 6D तो भी complete हुई नहीं है, अब आईए main बात यह है, इसको सीखना है, 3D series में अगर प्लस 2 का metal iron है, ni2+, co2+, fe2+, zinc 2+, mn2+, अगर प्लस 2 oxidation state का metal iron है, तो सारे πाई acceptor strong है, बाकि सब weak ligand है, और पाई acceptor are strong field ligand while, यह सारे πाई acceptor है न, rest are weak field ligand, यह सब SFL है, बचे हुए सारे WFL है, बस main point यह है, यह सीखना है, आईए, प्लस 3 पे आते हैं, देखिए, इसकेंडियम, टिटेनियम, वनाडियम, क्रोमियम, मैगनीज, आईरन, आईरन 3 प्लस तक, अगर आप आएंगे, इसकेंडियम 3 प्लस से, आईरन 3 प्लस तक, अगर आप बात करेंगे, तो यहां से यहां तक strong है, कहां से, CO to ammonia, are strong, rest are weak, ठीक, अब बात करिए आप, किसकी, कोबाल्ट 3 प्लस की, इसकी बात कीगे, तो यहां से यहां तक तो strong है, CO से ammonia तक तो strong है, अब बात कीज़े ज़रा बाकी, कोबाल्ट 3 प्लस के केस में, जितने oxygen donor हैं, सारे strong हैं, कौन कौन है oxygen donor, पानी, oxylate ion, OH-, O2-, सब हैं, in case of, CO 3 प्लस की, all oxygen donor, OH-, O2-, C2O4-, H2O, all are strong feed ligand, rest are WFL, rest are WFL, यानी कोबाल्ट 3 प्लस के केस में, यहां से यहां तक तो strong है ही, यह तो strong है, देखो मैंने लिखा, SFL है, लेकिन कौबाल्ट 3 प्लस के केस में, जितने oxygen donor हैं, OH-, O2-, पानी, और gelate ion, वो भी strong, अगर iron का केस लिया गया, और हमसे कहा गया कि बताओ, पानी क्या है, तो पानी weak है, मैंने क्या लिखाएदरा पढ़िए आप, यहां से यहां तक, कोबाल्ट से ammonia strong हैं, बाकि सारे weak हैं, इनको एक में लीजे, बताइए, बस आपके और इसी लाइन को देखिए, समझेए, इसका इंडियम 3 प्लस से iron 3 प्लस, CO से ammonia तक, सारे strong field हैं, बाकि सारे weak field हैं, आप समझे आया, लेकिन जब कोबाल्ट 3 प्लस का हमने केस लिया, तो CO से ammonia तक तक तो strong है ही, और जितने oxygen donor हैं, पानी, oxylate iron, oxide iron, hydroxide iron, ये सारे strong हैं, अब clear हुआ, तो जब इसका इंडियम 3 प्लस से iron 3 प्लस आएगा, तो आप इतनी line पढ़ेंगे, जब कोबाल्ट 3 प्लस आएगा, तो ये नीचे वाली line पढ़ेंगे, और सारे सवाल यहीं से होंगे, येई के, NEET के, CUET के, CBSC के, आपके booklet के, assignment के, previous year question के, सारे आपके सवाल यहीं से होंगे, इसी तरीके से सारे सवाल निकलेंगे, ये तो अधूरी जनकारी है, देखी रहे हो, अगर iron 3 प्लस है, तो पानी वीक है, पोबाल 3 प्लस के समने, पानी स्ट्रॉंग हो गया, अगर आपका iron 2 प्लस है, देखिए, iron 2 प्लस है, तो ammonia वीक है, EN वीक है, iron 3 प्लस है, तो ammonia स्ट्रॉंग हो गया, EN स्ट्रॉंग हो गया, अब समझ में आ रहा है, प्लस 2, प्लस 3, अब आते हैं प्लस 4 पे, अगर metal iron प्लस 4 oxidation state में है, तो सारे लिगेंड इस्ट्रॉंग है, अगर प्लस 4 oxidation state में है, अगर iron प्लस 4 है, मैंगनीज प्लस 4 है, अगर आपका कोबर्ड प्लस 4 है, अगर आ गया ऐसा, तो सारे लिगेंड, यहां से लगा के यहां तक, सारे all are strong field लिगेंड है, सब के सब strong field है, सारे strong field है, सब के सब क्या है, strong field है, ठीक, अब आप आईए 4D और 5D स्रीज लिगेंड है, 4D और 5D सिखी, अगर हम प्लस 2, मेटल आयन चाहे प्लस 2 में हो, चाहे प्लस 3 में हो, चाहे प्लस 4 में हो, सब के सब लिगेंड है, strong, all are, s, f, सब के सब कैसे हो गए बच्चा, सब के सब strong, all are strong field, यह हो, समझ में आया, यह तो था आपका 3D, 4D, 5D, कॉडिनेशन नंबर 6 के लिए, यह जो अभी पढ़ रहे थे, D block, यह पढ़ रहे थे, कॉडिनेशन नंबर 6 के लिए, पहले 3D सीरीज देखे, फिर 4D, 5D देखे, 3D सीरीज में, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, 4D, 5D में, प्लस 2, प्लस 3, प्लस 4, सब देख दा ले, डिटेल पूरा देख दा ले, देख लो, तुमारे समने है, कॉडिनेशन नंबर 6, यानि, औक्ताहेडरल जमेटरी, औक्ताहेडरल जमेटरी, औक्ताहेडरल जमेटरी, चिक, यह हो गया, अब, टांजीशन मेटरल D block, अब आब कॉडिनेशन नंबर 4, तो टेट्राहेडरल इस्वायर प्लेटर के लिए आओ Coordination No.4 Octahedral नहीं है इस बार इस बार Geometria Tetrahedral और इस्वायर प्लेटर यह तब बनेगी जब लिगैंड होगा वीक यह तब बनेगी जब लिगैंड होगा स्ट्रॉंग WFL, SFL कौन weak है, कौन strong है Tetra-Hedral Spire Priner Coordination No. 4 D-Block Coordination No. 4 हम पढ़ने जा रहे है Coordination No. 6 हम पढ़ लिया Octahedral जब ligand strong होगा तो D2, SP3 जब ligand weak होगा तो SP3D2, किस case में strong होगा किस case में weak होगा detail में आपको पढ़ाया गया अब आईए Coordination No. 4 पे weak होगा, तो कौन सी geometry बनाएगा strong होगा, तो कौन सी geometry बनाएगा अब यह आपको पढ़ना है ठीक है, तो आईए 3D series Plus 2 क्या होगा यहाँ पे Plus 2 oxidation state कहां से कहां तक, CO से अमोनिया तक CO2 अमोनिया All are strong field ligand Rest are weak field ligand कहां से कहां तक strong है, कहां से कहां तक weak है 3D series अब आईए, प्लस 3 में Plus 3 में आईए, प्लस 3 की बात कीजे All are strong field All are strong field सारे strong होगा, कोई weak रहा ही नहीं अब आईए, प्लस 4 में Plus 4 में आईए, प्लस 4 में भी क्या है सारे strong, अच्छा हाँ Plus 4, जो coordination number 4 वाले हैं न Generally यह प्लस 4 नहीं बनाते यहां पहले मैं लिख दो कि सारे strong होगे फिर मैं एक line आउ लिखूँगा कि coordination number 4 Generally do not make Generally Do not make Generally do not make Generally यह नहीं बनाएंगे क्या नहीं बनाएंगे, do not make Complexes in Plus 4 oxidation state Generally यह complex को Plus 4 oxidation state में इनके कोई complex Coordination number 4 में generally देखने को नहीं बनाएंगे तो आपने 3D series का पढ़ लिया Plus 2 में कौन है Plus 3 और Plus 4 में कौन है आई यह 4D, 5D पे आएं रफ करें आईए, अब आप बताईए अरे 4D और 5D series में आजाईए Coordination number 4 के लिए Plus 2, Plus 3, Plus 4 क्या मिला All are strong field ligands सबके सब strong field है सबके सब strong field है रफ करें यह तो था आपका पूरा detail आज आप सीख गए होंगे कब strong बोलना है और कब weak बोलना है अब आपको आगया होगा किसे strong बोलना है और किसे weak बोलना है लेकिन मैं एक बात और लिखोंगा Note Note कर लो, क्या करोगे पहला For Coordination number 6 यानी Octahedral geometry मतलब Strong and weak या ऐसे भी कह लो High Spin and Low Spin Complex Arc Check the fork, किसके लिए चेक करोगे D4 से D7 जब मेटल आयन का कन्फिग्रेशन D4 से D7 के बीच में होगा तब चेक करना strong और weak High Spin और Low Spin जब तक मेटल का कन्फिग्रेशन इसके पहले या इसके बाद कोई भी High Spin या कोई भी Weak, Low Spin नहीं होगा आपको detail में CFT में पढ़ाएंगे अब आये दूसरा For Coordination No. 4 For Coordination No. 4 Haan SFL and WFL High Spin and Low Spin Complex Generally Determined for Generally Determined for DA to deny ले लो लो ये था complete concept अब आपको problem नहीं आएगी अब जैसे एक बाद मैं एक सवाल दूँ अब आप लगा देंगे देखिए अब अगर मैं ये एक जैंपल दे दूँ copper ammonia का hole 4 2 प्लस चलो अब कोई कहेंगा चेक करो बताओ ammonia strong है की weak कोडिनेशन नमबर 4 में अगर strong है तो इस्पायर पिल्लर वीक है तो टेटराहिडरल यही होता है ने अब बताओ हमने तो पढ़ लिया सब कुछ अब क्या दिक्कत है प्लस 2 में है 3D सीरीज का मेटल आयन तो ammonia क्या होगा बेटा इसको रफ़ा दो यह ऐसे लिखो तो ammonia क्या होगा ammonia होगा strong वीक और strong कहां चेक करते हैं D8 और D9 में तो यह D9 है तो यहाँ चेक करेंगे D9 में हम चेक करेंगे weak और strong तो यह strong हो गया तो यह कौन सा complex बना square प्लेयर कॉम्प्लेक्स आ गया जो ट्रिक हम सीखे कल बीबीटी का सारा सवाल इसी ट्रिक से लगेगा सारा hybridization सारी geometry magnetic moment कौन पेर्ड है कौन पेर्ड है कल पूरा बीबीटी का सारा इसी से लगेगा ठीक है तो बच्चों आज के लिए वीडियो हम खतम कर रहा है कल से फिर बीबीटी पे आएंगे फिर से सारा concept और कल से तो आप master हो गये हैं अब तो आप खुदी सारा hybridization आपका geometry आपका magnetic property hybridization सब आप बता देंगे कल से हम इसी पे detail में discuss करेंगे थान आपका है थान आपका है तो आपका बच्चों के लिए भीडियों आपका अज़ बता दिसे हम इस दोग्पट्साइब थीज़ एंब का रहा है तो आपका अज़ घूज बता देंगे